हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं VIJAY KUSHWAH, आप देख रहे हैं Bajrang Beej Bhandar YouTube channel। और हमारे भारत देश में मिर्च की फसल काफ़ी बड़े पैमाने पर की जाती है और काफ़ी बड़े पैमाने पर उगाई जाती है और अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग समय पर मिर्च की फसल तैयार की जाती है। तो मिर्च की फसल की हम नर्सरी तैयार करते हैं और नर्सरी में एक प्रमुख रोग लगता है जिसको हम Damping off बोलते हैं, जिसको हम आर्द्रगलन या आर्द्र विगलन भी बोलते हैं और इसी के साथ साथ जड़गलन रोग भी लगता है। तो ये काफ़ी भयंकर रोग हैं मिर्च की नर्सरी के। तो आज हम इस रोग के बारे में बात करेंगे कि ये क्या है और ये किस के कारण लगते हैं, इनके बचाव क्या हैं, इनके लक्षण क्या होते हैं। तो इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि खेती से संबंधित नई नई जानकारी आपको यहाँ से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि इस रोग का नाम Damping off है, जिसको हम आर्द्र गलन या आर्द्र विगलन भी बोलते हैं और ये एक फंगस के कारण लगता है। ये, उम, कवकजनित रोग है जो फंगस के कारण लगता है और जिस फंगस के कारण लगता है उस फंगस का नाम पिथियम एपनिडर्मेटम नाम है और जो फंगस का नाम है वो पिथियम एपनिडर्मेटम फंगस है, जिसके कारण ये Damping off रोग लगता है। इसके लक्षण क्या होते हैं कि जब भी, अ, मिर्च के बीज की बुवाई करने के बाद जो उनका अंकुरण होता है, जर्मिनेशन होता है, तो जर्मिनेशन के बाद जो पौधा होता है तो पौधा, अ, जो तना होता है वो ज़मीन की सतह से जलसिक्त हो जाता है, वाटर सॉक्ड हो जाता है और वो तना ज़मीन की सतह से गल जाता है और जो तने, जो पौधे का ऊपरी भाग होता है वो, अ, तना, तना गलने के कारण वो ज़मीन की तरफ नीचे की तरफ झुक जाता है, गिर जाता है पौधा। तो ये काफ़ी भयंकर रोग है और जब भी ये मिर्च की नर्सरी में लगता है तो कभी-कभी ये 12 घंटे में भी मिर्च की पूरी नर्सरी को नष्ट कर सकता है और बहुत ही भयंकर तरीके से रोग लगता है। और ये मुख्य रोग है मिर्च की नर्सरी का। और जड़गलन रोग भी, उसमें जड़, अ, गल जाती है, वो भी फंगस के ही कारण लगता है। इसके बचाव क्या हैं? इसके बचाव आप कर सकते हैं। इसके बचाव के लिए कुछ दवा हैं, उनका आप प्रयोग कर सकते हैं। मेटालेक्सिल 35% और आपके थायप्थ्रन मिथाइल 70% डब्ल्यू पी और कासुगामाइसिन 3%, इन तीन दवाओं का आप प्रयोग कर सकते हैं।
इनका जो डोज है मेटालेक्जिल है, मेटालेक्जिल आप 10 ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में और थायप्थेनॉन मिथाइल 30 से 40 ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में और कासुगामाइसिन तीन परसेंट पच्चीस से तीस एम एल प्रति पंद्रह लीटर पानी में इन तीनों का घोल मिलाकर आप मिर्च की नर्सरी पर छिड़काव कर सकते हैं। और इसका छिड़काव करने के बाद आपकी एक दो घंटे बाद जो आपका जो ये रोग लगता है वो स्प्रे करने के बाद एक दो घंटे बाद रुक जाता है। जब भी आप मिर्च की नर्सरी में स्प्रे करें तो स्प्रे इस तरीके से करनी है कि मिर्च का पौधा ऊपर से लेके नीचे तक ज़मीन की सतह तक बिल्कुल पौधा भीगना चाहिए, तभी ये रोग कंट्रोल होता है। और ये दवा बहुत ही अच्छी है और काफ़ी असरदायक दवा है, काफ़ी अच्छी तरीके से असर करती है ये इस रोग के प्रति। तो इस दवा को आप प्रयोग करके आप अपनी मिर्च की नर्सरी को सुरक्षित सुरक्षित रख सकते हैं। तो ये रही Damping Off रोग से संबंधित जानकारी। तो आप देखते रहिए Bajrang Beej Bhandar YouTube चैनल और हमारे नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और Bajrang Beej Bhandar के नाम से फेसबुक पर भी पेज है, वहाँ पर भी आप लाइक और फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं और उसके जो लिंक है वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो देखते रहिए आप Bajrang Beej Bhandar YouTube channel. Thank you very much.